Welcome friends, आशा करता हूं कि आप कोरोना वायरस के इस महामारी के समय में अपने घर में सब परिवार सुरक्षित होंगे और अपने घर से ही कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं अर्थमेटिक जो मैथमेटिक्स है उसका एक पार्ट जिसको बोलते हैं mixture and alligation. Mixture and alligation arithmetic part का काफ़ी इम्पॉर्टेंट चैप्टर है जिससे आपको हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में 1 से 2 क्वेश्चन मिलेंगे। तो चूँकि ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने के साथ साथ और इससे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा कि मार्केट का जो अभी सबसे इम्पोर्टेंट है, जो सबसे लेटेस्ट ट्रिक है और जो आपका समय बचा सके, उस ट्रिक के माध्यम से ये टॉपिक को हम कवर करेंगे। और चूँकि आप जानते ही हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में सेकंड का भी समय अगर बच जाता है तो काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल है, है ना। तो आज स्टार्ट करते हैं हम अर्थमेटिक मैथमेटिक्स का कौन सा पोर्शन, mixture and Alligation, मिश्रण, ठीक। और ये जिसका जो मेरा माध्यम होगा वो हिंदी माध्यम में होगा और इंग्लिश वाले जो स्टूडेंट हैं वो भी इसे प्रेफर कर सकते हैं, देख सकते हैं, लैंग्वेज में उतना काफ़ी अंतर नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो आप अगर mixture and Alligation पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहला जो टॉपिक है, जो पहला चीज़ है समझने लायक, वो है कि कैसे इसका सॉल्यूशन करेंगे। क्वेश्चन क्या आता है कि कुछ मात्रा में दूध दे रखा है, उसमें कुछ हम पानी मिला देते हैं तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, उसका रेट में क्या चेंजेज आएंगे, कितना दूध मिलाया गया, कितना पानी मिलाया गया, इस तरह के क्वेश्चन आपके कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो अगर इसमें आपको एक छोटा सा ट्रिक है, ये अभी बाद में आपको समझाएंगे, बस लिख देते हूँ, आप समझने का कोशिश करिएगा। यहाँ पे कुछ रहेगा जो हायर वैल्यू दिया रहेगा, क्या रहेगा, एक जो वैल्यू रहेगा, मान लीजिए कि कोई चावल है वो है 50 रुपये केजी, ठीक। एक रहेगा क्या कि एक कोई चावल है वो है 30 रुपये केजी, ठीक। अब दोनों को लिखा रहेगा कि जो दोनों को अगर हम मिला देते हैं तो जो मिश्रण है उसका जो दाम हो जाता है वो क्या हो जाता है, वो हो जाता है 50, 30, 40 रुपये केजी, ठीक। तो इसमें हम कोशिश करते हैं क्या कि जो हायर वैल्यू है उसको एक तरफ लिखते हैं और जो लोअर वैल्यू है उसको अलग तरफ लिखते हैं, ठीक। और जो मिडल वैल्यू है, जो बीच का दाम है, उसको हम नीचे लिखते हैं इस तरह से। और ये दोनों का जो डिफरेंस है, मिडल से लोअर का डिफरेंस को हम यहाँ पे नोट करते हैं और यहाँ पे ऐसे लिख लेंगे, ठीक। और जो हायर से मिडल का जो डिफरेंसेस है उसको हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं, मतलब यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक। तो ये रे डायग्राम हुआ, एक तरह से स्ट्रक्चर हुआ, इस तरह से हम लिखेंगे। और जो अगर पूछा जाए कि किस रेशियो में मिलाया जाए कि ऐसा होगा, या फिर इस तरह का अगर क्वेश्चन आता है, तो ये जो यहाँ पे फाइनल रिजल्ट आएगा कुछ भी ABCDX आ गया और इसमें कुछ आ गया, मान लीजिए Y आ गया, ठीक। तो जो इसमें आंसर होगा वो x is to Y होगा, मतलब x ratio Y होगा। तो इस तरह का एक फॉर्मेट होगा जिसके माध्यम से हम आपको पढ़ाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इसको अभी ज़्यादा दिमाग मत लगाइए, आगे आपको समझ में आ जाएगा। तो क्या करता हूँ मैं कि आपको क्वेश्चन के ही माध्यम से पढ़ाने का कोशिश करता हूँ, क्योंकि इस टॉपिक में कुछ ज़्यादा थ्योरी है नहीं, तो इसमें हम क्वेश्चन से ही डील करना स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पे आपको हम क्वेश्चन डिनोट करवा देंगे, नोट करवा देते हैं, यहाँ पे दिखा देंगे, और मैं इस मोबाइल के माध्यम से क्वेश्चन आपको पढ़ दूंगा और आप यहाँ पे क्वेश्चन पढ़िएगा और मैं उसका सोल्यूशन आपको बतला दे रहा हूँ, ठीक। ताकि जो क्वेश्चन लिखने में जो समय व्यस्त होंगे, जो समय जाएगा, वो आपका सेविंग हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, पढ़िए आप कि किस अनुपात में 43 रुपये प्रति केजी और 56 रुपये प्रति केजी वाले चावल को मिलाया जाए कि मिश्रण का दाम 51 रुपये पर केजी हो जाए। क्या कह रहा है कि जो एक चावल है वो कैसे है, 56 रुपये पर केजी है, और एक जो चावल है वो है 43 रुपये पर केजी, जैसे मैंने आपके बोला अभी। तो जो हायर वैल्यू होगा, मैंने क्या बोला, जो हायर वैल्यू होगा और इधर लिखेंगे लोअर वैल्यू, ठीक ठीक है, इसको हायर वैल्यू और इसको लोअर वैल्यू। तो जो हायर वैल्यू होगा वो इसमें क्या है, 56 रुपये पर केजी, 56 रुपये पर केजी। तो जो 56 रुपये पर केजी वाला चावल है और एक जो है वो है 43 रुपये पर केजी वाला चावल, 43 रुपये पर केजी का चावल है, ठीक है। तो ये दोनों को हम ऐसे लिख लिए। अब मिडल वाला जो क्या आया आपका 51 रुपीज़, 51 रुपीज़ इस दोनों के बीच में लाइज करता है, तो ये 51 रुपीज़ को हम यहाँ पे लिख लेते हैं। यहाँ पे बताया था हमने कि यहाँ पे मिडल वैल्यू होगा, ठीक। अब क्या करेंगे, मैंने बताया कि इन दोनों का जो डिफरेंसेस होगा 51 और 43 का जो डिफरेंस होगा उसको हम यहाँ पे डिनोट करेंगे। यहाँ पे क्या होगा, 51 में से 3 जाएगा, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 8, क्या होगा 8 रुपीज़, ठीक है। 8 रुपीज़ नहीं है, ये प्रोपोर्शनलिटी है, ठीक है, मतलब अनुपात है, ठीक। अब इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे क्या हो जाएगा, तो ये 5 हो जाएगा। तो आपको इसके सामने का जो वैल्यू होगा वो इसको डिनोट कर रहा है, क्या कर रहा है, जो 56 रुपये पर केजी चावल का जो रेशियो में आएगा वो 8 को डिनोट कर रहा है, और जो 5 डिनोट कर रहा है वो डिनोट कर रहा है 43 रुपये पर केजी वाले चावल को, ठीक है। तो जिसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा 8:5। यहाँ पे 8:5 के रेशियो में अगर 56 रुपये वाले और 43 रुपये वाले जो चावल हैं उसको अगर हम मिलाएंगे तो उसको 51 रुपीज़ मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, लेकिन आपको क्वेश्चन में देख लेना पहले कि क्या दे रखा है, 43 रुपये पहले दे रखा है तो आपको 43 रुपये का जो रेशियो आया है उसको हम पहले लिखेंगे। अगर क्वेश्चन में क्या देख रखा है, 43 रुपये पर केजी को पहले लिखा गया है, तो इसको हम पहले लिखेंगे किसको, 5:8, क्योंकि जो 5 है वो डिनोट कर रहा है किसको, 43 रुपये पर केजी वाले चावल को, ठीक है। तो ये हुआ इसका कंप्लीट सॉल्यूशन, ठीक। हाँ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका बनाने का एक तरीका और हो सकता था कि जो बोला गया था कि 43 रुपये पर केजी वाला चावल है और कितना है, और था 56 रुपये पर केजी वाला चावल, तो ये 56 रुपये पर केजी वाले चावल को दोनों को अगर हम मिलाते हैं तो 51 रुपये पर केजी चावल मिल जाता है। तो वेन डायग्राम से अगर आपने पढ़ा होगा, रीजनिंग में अगर वेन डायग्राम आपने पढ़ा होगा, तो इसमें हम क्या करते हैं, जो दोनों के बीच में कॉमन इस तरह से घेरा लगाते थे, ठीक है। ये दोनों में क्या आ गया, कॉमन आ गया, तो ये इसका डिफरेंस कितना आ जाता है, ये दोनों का डिफरेंस को हम इधर लिखते थे, आपको ध्यान होगा, तो ये हो जाएगा 5, और इधर ये दोनों का डिफरेंस को इधर लिखते थे तो 5:8। ये भी इसका उत्तर हो सकता है। आप इस तरह से भी बना सकते हैं, उस तरह से भी बना सकते हैं, लेकिन जो मैंने पहला जो आपको ट्रिक बतलाया और जो फॉर्मेट बतलाया, आप कोशिश करिएगा कि उसी फॉर्मेट पे बनाएं, ठीक है। एक सबसे आसान क्वेश्चन था mixture and Alligation का, इससे आसान क्वेश्चन इसमें इस टॉपिक में नहीं बनते हैं। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन जो हमारा है वो बोल रहा है कि किस अनुपात में 20 रुपये पर केजी और 12 रुपये पर केजी वाले मिश्रण को मिलाया जाए कि मिश्रण को 18 रुपये पर केजी बेचने पे 20% का लाभ हो। क्या बोल रहा है कि जो 20 रुपये पर केजी और 12 रुपये पर केजी कोई वस्तु है या कोई सामान है जिसको हम मिला दिए हैं, ठीक है, और उसको अगर हम 18 रुपये पर केजी पे बेचें तो हमको 20% का लाभ हो। तो इसका हम सोल्यूशन कैसे करेंगे कि 20% का लाभ हो, सॉरी कितना कितना था रेट मैं लिख ले रहा हूँ पहले, रेट था कि 20 रुपये पर केजी और क्या था, और था 12 रुपये पर केजी, 12 रुपये पर केजी वाला मिश्रण है। इसको अगर हम मिला करके अगर बेचते हैं तो 18 रुपये पर केजी बेचने पे हमको कितना परसेंट का लाभ होना चाहिए, 18 रुपये पर केजी बेचने पे हमको लाभ होना चाहिए कितना, 20% का लाभ होना चाहिए, 20% का प्रॉफिट हमको मिलना चाहिए, ठीक है। तो 20% का प्रॉफिट अगर इसको चाहिए होता है तो प्रॉफिट किस पे होता है, अगर आपने लाभ और हानि पढ़ा हो, प्रॉफिट एंड लॉस पढ़ा हो, तो आपको पता होना चाहिए कि जो प्रॉफिट या जो लॉस होते हैं वो सीपी पे होते हैं, कॉस्ट प्राइस पे होते हैं, मतलब क्रय मूल्य पे होते हैं। तो हम यहाँ पे आपको क्या निकाल लेंगे, इसका क्रय मूल्य निकाल लेंगे, है ना। क्यों? क्योंकि ये जो हमारा है वो हमारा सीपी है, ये भी सीपी है, और ये क्या है, एसपी है, सेलिंग प्राइस है, 18 रुपये पर केजी बेचने के बाद बता रहा है, ठीक। तो 20% हाँ, तो लाभ और हानि किस पे होता है, सीपी पे। तो ऐसे हम निकालते हैं कि जो सीपी है उसका जो प्रॉफिट 20% है, ठीक है, 20% प्रॉफिट मतलब 120% है ना, 120%, 120% परसेंट को हटाएंगे तो क्या आएगा, नीचे आएगा 100, ठीक। उसके बराबर क्या है, सीपी का 120% कितना है, 18 रुपया, यही है ना, यही है ना। तो हम यहाँ पे इसको क्या करेंगे, कैंसिल आउट करेंगे, ठीक। तो ये 5 दूनी का 10 और ये 6 दूनी का 12, और <clears throat> ये बन जाएगा 6 तिया का 18, मतलब सीपी का जो वैल्यू होगा ये हम यहाँ से निकाल लिए 5 तिया का 15, तो सीपी का जो वैल्यू हो गया वो हमारा 15 रुपया हो गया। क्या हो गया, 15 रुपया हो गया। अब हमको सीपी का वैल्यू पता हो गया। अब सीपी का वैल्यू पता है तो फिर जो हमने रे डायग्राम बनाया था उसके थ्रू बनाएंगे। तो क्या है, एक जो मिश्रण का दाम है वो 20 रुपये पर केजी है, दूसरे मिश्रण का दाम है वो 12 रुपये पर केजी है, 12 रुपये पर केजी। पूरा लिखने का आवश्यकता है क्या, पूरा लिखने का आवश्यकता है तो मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है। एक है कि 20 रुपये पर केजी, दूसरा है वो 12 रुपये पर केजी है, और जो तीसरा आया वो 15 रुपये पर केजी आया। तो ये 15 रुपये पर केजी क्या हो गया, तीसरा दाम हो गया दोनों के मिश्रण के मिलाने के बाद, ठीक। तो हम इसका डिफरेंसेस निकालते थे, वो ये होता था 3 और ये होता था 5, ठीक। अब दोनों का रेशियो क्या आ गया, 3:5, जो रेशियो आ गया वो 3:5 आ गया, ठीक है। कहने का मतलब कि जो 20 रुपये पर केजी का जो वैल्यू होगा वो 3 केजी होगा, और 12 रुपये वाला पर केजी का रेट होगा वो 5 केजी होगा, और दोनों का अगर हम मिलाएंगे तो 15 रुपये पर केजी बनेगा। क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा था, क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा था, क्वेश्चन में पूछा जा रहा था कि किस अनुपात पे मिलाया जाए। तो किस अनुपात में हम मिलाएंगे, तो जो रेशियो होगा वो होगा 3:5, और यही हो जाएगा हमारा सही उत्तर आंसर 3:5। अब आपको इसमें ये समझने वाली बात थी कि मैंने 18 रुपये पर केजी क्यों नहीं लिया, ठीक, क्योंकि जो मिश्रण है उसका जो 20 रुपये पर केजी है और 12 रुपये पर केजी है, ये क्या है, कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है, क्रय मूल्य दिया हुआ है, उतना उसको इन्वेस्ट किया है किसी खरीदार ने, ठीक। तो ये 12 रुपये पर केजी और 20 रुपये पर केजी सीपी है, और जो 18 रुपये पर केजी बेचने पे 20% का लाभ होना चाहिए, तो ये क्या है, सेलिंग प्राइस है। इसके लिए हमको क्या निकालना पड़ेगा, कॉस्ट प्राइस निकालना पड़ेगा, ठीक। वही हमने करा कि यहाँ पे कॉस्ट प्राइस हमने निकाल लिया, उसके बाद हमने इस तरह से सॉल्यूशन किया। आपको समझ में अगर आ रहा है तो कमेंट कर दीजिए, अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आप नीचे एक कमेंट छोड़ दीजिए कि सर हमको समझ में नहीं आ रहा है, किसी और माध्यम से, किसी और ट्रिक से या फिर किसी और तरीका से आप हमें पढ़ा दीजिए, ठीक है। तो मैं वो भी कोशिश करके देख लूँगा, ठीक है।
तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जब 108 रुपये पर लीटर वाले दूध में 16 लीटर पानी मिलाया जाता है तो मिश्रण का दाम 90 रुपये पर लीटर हो जाता है। तो बताइए मिश्रण में दूध की मात्रा क्या थी। ठीक है, ये है हमारा क्वेश्चन। क्वेश्चन में क्या दे रखा है, क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि जो मिल्क का रेट है, वो है 108 रुपये पर लीटर। ऐसे इतना दाम तो नहीं होता है मिल्क का, ठीक। तो मिल्क का जो रेट है वो 108 रुपये पर लीटर है। और इसमें जो हम मिलाते हैं, क्या मिलाते हैं, वाटर मिलाते हैं, पानी मिलाते हैं। तो जो वाटर का जो वैल्यू है, वो हो जाता है 16 लीटर। 16 लीटर हम उसमें क्या मिला देते हैं, पानी मिला देते हैं। ठीक है, 16 लीटर अगर हम पानी मिला देते हैं तो जो mixture का रेट होता है, जो दोनों का मिश्रण है, दूध और पानी का मिश्रण का जो रेट होता है वो 90 रुपये पर लीटर हो जाता है। ठीक है, क्योंकि हम पानी मिला दिए हैं तो दाम तो कम ही जाएगा। ठीक, तो जो वाटर का रेट हमको क्या है पता होना चाहिए कि वाटर तो हमको फ्री में ही मिलेगा, कहीं नल टप से कहीं हम भर लेंगे। ठीक है, तो ये क्या है, वाटर का जो रेट होगा वहाँ हम यहाँ पे लेके चलेंगे 0 रुपये पर लीटर। यही यहाँ पे ट्रिक है, यही आपको समझना है। ठीक, अब यहाँ से आप खुद निकाल दीजिएगा। ठीक, तो क्या करते थे हम, जो हायर वैल्यू होता था उसको हम ऊपर लेते थे। तो जो यहाँ पे जो मिल्क है वहाँ पे इधर हम ले लेते हैं और वाटर को हम इधर ले लेते हैं। तो जो मिल्क का जो रेट है वो 108 रुपये पर लीटर था। क्या था, 108 रुपये पर लीटर था। लेकिन मैंने बतलाया कि जो वाटर है उसका कोई रेट नहीं मानकर चलेंगे, जीरो मानकर चलेंगे। ठीक है, तो जो वाटर है उसको हम ले लेते हैं 0 रुपये पर लीटर। ठीक, 0 रुपये पर लीटर ले लिया। और दोनों का जो मिश्रण है वो हो जाता है 90 रुपये पर लीटर। 90 रुपये पर लीटर हो जाता है दोनों का मिश्रण का दाम। तो 90 रुपये पर लीटर हो जाता है। तो इसका डिफरेंसेस जब हम निकालते हैं तो इधर आएगा 90, 90 और 0 का डिफरेंस 90, और जो 90 और 108 का जो डिफरेंस होगा वो कितना हो जाएगा, 10 8 18 हो जाएगा। ठीक है, तो इसको अगर हम कैंसिल आउट करते हैं तो 18 5 90 हो जाता है, ये 5, मतलब कि डिफरेंस क्या होगा 5:1 का हो गया। ठीक है, क्या हो गया डिफरेंसेस हो गया, वो हो गया 5:1 का, 5 और 1 का अनुपात यहाँ पे हमको मिल गया है। मतलब 5 लीटर दूध है उसमें 1 लीटर क्या बना मिला दिया गया है, पानी मिला दिया गया है। लेकिन इसमें क्वेश्चन हमको दे रखा था कि जो वाटर मिलाया गया है वो 16 लीटर मिलाया गया है। तो यहाँ पे ये जो डिनोट करता है, 1 जो डिनोट करता है वो डिनोट करता है किसको, वाटर को, और जो 5 जो डिनोट कर रहा है वो डिनोट कर रहा है किसको, मिल्क को। तो जो 1 का वैल्यू है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, 1 का जो वैल्यू है वो कितना है, 16 लीटर। 1 का जो वैल्यू है वो 16 लीटर पानी मिलाया गया है। तो आपको क्वेश्चन में पूछा गया है कि क्या क्वेश्चन में पूछा गया था कि बताइए कि दूध की मात्रा क्या थी। तो दूध को कौन सा डिनोट कर रहा है, वो डिनोट कर रहा है 5। तो 5 इजकल टू क्या हो जाएगा, तो 16 गुने 5, तो 16 पचे गया होता है 80, मतलब 80 लीटर दूध उस मिश्रण में था। समझ में आया क्वेश्चन, समझ में आया इसका सॉल्यूशन, यही इसका आंसर हो जाएगा। तो हमने क्या करा, पहले तो मिल्क दे रखा था कि 108 रुपये पर लीटर दे रखा है, उसके बाद जो वाटर है वो उसमें 16 लीटर पानी मिला दिया जाता है, तो मिक्सचर का जो रेट होता है वो 90 रुपये पर लीटर हो जाता है। तो बताइए कि जो मिश्रण है उसमें दूध की मात्रा कितनी थी, तो दूध की मात्रा कितनी थी, वो 80 लीटर थे। ये इसका सही उत्तर है। कैसे निकाले आपने देखा, अगर नहीं समझ में आया तो नीचे कमेंट करिएगा, ठीक है। चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डील करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे दिया गया है कि जब 25 लीटर पानी में जब 25 लीटर पानी 12 रुपये प्रति लीटर शुद्ध दूध में मिलाया जाता है तो मिश्रण का दाम 2 रुपये पर लीटर हो जाता है, तो शुद्ध दूध की मात्रा बतलाएं। जब 25 लीटर पानी और तो वाटर कितना दे रखा है, जो वाटर का वैल्यू है, सॉरी, तो जो वाटर का वैल्यू है वो 25 लीटर है, क्या है, 25 लीटर है, ठीक। 25 लीटर पानी 12 रुपये प्रति लीटर शुद्ध दूध में मिलाया जाता है, तो जो मिल्क का जो दे रखा है, क्या दे रखा है, रेट दे रखा है, ये अमाउंट दे रखा है, और जो मिल्क का रेट है वो 12 रुपये पर लीटर है, ठीक है। क्या है, 12 रुपये पर लीटर है। 12 रुपये पर लीटर वाले दूध में मिलाया जाता है तो मिश्रण का दाम है वो 2 रुपये पर लीटर हो जाता है। तो जो मिल्क और जो वाटर का जो मिश्रण बनेगा उसका जो mixture बनेगा, जिसको हम mixture लिख रहे हैं इंग्लिश में, तो जो mixture है उसका रेट क्या है, 2 रुपये पर लीटर हो जाता है, ठीक है, 2 रुपये पर लीटर हो जाता है। तो बताइए कि शुद्ध दूध की मात्रा कितनी है इसमें, तो शुद्ध दूध की मात्रा बतलाना है। ये क्वेश्चन है जो पिछले क्वेश्चन का ही रिपीट है, अगर वो क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आया है तो उसी फॉर्मेट पे ये दूसरा क्वेश्चन है, ठीक। तो क्या कर रहे थे हम इसमें कि इसमें जो वाटर का रेट है वो 0 मानकर चल रहे थे कि जो वाटर है वो हम कहीं से भी फिल कर दिए हैं, उसका रेट हम 0 मानकर चल रहे हैं। तो जो यहाँ पे हम लिख रहे हैं कि ये मिल्क होगा और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम लिख रहे हैं कि ये वाटर होगा। तो जो मिल्क का जो रेट है वो हमको दे रखा है कि ये 12 रुपये पर लीटर है, क्या है, 12 रुपये पर लीटर है। और जो क्या है कि वाटर का रेट है वो आपको हम मानकर चल रहे हैं कि 0 रुपये पर लीटर है, ठीक। तो mixture का जो रेट है वो 2 रुपये पर लीटर हो जाता है। तो हम जानते थे कि जो मिडल वाला वैल्यू था उसको हम नीचे लिख रहे थे, ठीक। तो 12 और इस तरह से, तो 0 और 2 का डिफरेंस हमेशा 0 आता है और 12 और 2 का डिफरेंस कितना आएगा, कितना आएगा, 10 आएगा, ठीक। तो इसका जब हम कैंसिल आउट करेंगे तो 5, तो मतलब जो रेशियो आएगा, प्रोपोर्शनलिटी आ रहा है, वो कितना आ रहा है, 1:5 का आ रहा है। क्या आ रहा है, 1:5 का आ रहा है। अगर पिछला क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आया तो इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए आप। तो जो डिफरेंस आ रहा है 1:5 आ रहा है। तो 1 जो जिसको डिनोट कर रहा है वो है मिल्क को, 1 मिल्क को डिनोट कर रहा है, और जो 5 है ये डिनोट कर रहा है वाटर को। कहने का मतलब कि जो 1 लीटर दूध में हम पानी कितना मिला दे रहे हैं, 5 लीटर पानी मिला दे रहे हैं, बताओ, इसीलिए 2 रुपये पर लीटर दूध बिक रहा है, ठीक है। तो जो 1 लीटर दूध में हम 5 लीटर पानी हम मिला दे रहे हैं। तो दे रखा था कि जो mixture जो वाटर है वो 25 लीटर है, मतलब जो हमने पानी को मिलाया है वो 25 लीटर अमाउंट है, ठीक। तो यहाँ पे पानी को कौन सा डिनोट कर रहा है, 5 डिनोट कर रहा है। तो मतलब जो 5 है वो कितना है, 25 लीटर है, ठीक है। 5 है जो 25 लीटर है, ठीक। तो 1:1 कितना हो जाएगा, 5 लीटर, ठीक। कैंसिल आउट करेंगे इसको तो, लेकिन हमको कितना 1 ही प्राप्त करना था, 1 ही निकालना था। 1 किसको रिप्रेजेंट कर रहा था यहाँ पे, 1 कर रहा था मिल्क को। तो जो मिल्क की वैल्यू होगी, जो मिल्क आया इस मिश्रण में वो कितना आया, 5 लीटर। तो ये 5 लीटर ही इसका सही उत्तर होगा, यही इसका सही आंसर होगा। एक बार फिर से देख लीजिए, अगर कहीं पे कोई समझ में नहीं आ रहा हो तो नीचे कमेंट जरूर करिए, ठीक है। और कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट जो मैं लेक्चर लाऊं उसमें उन सारे डाउट्स को क्लियर कर दूं, ठीक है। एक क्वेश्चन को और हम इस लेक्चर में लेते हैं, उसके बाद इस लेक्चर को बंद करते हैं, फिर नेक्स्ट जो क्लासेस होंगे उसमें हम आगे का डिस्कस करेंगे। तो 4 क्वेश्चन टोटल डिस्कस हो चुके हैं और पांचवा क्वेश्चन को हम अभी डिस्कस करने जा रहे हैं। आशा करता हूं कि ये जो क्वेश्चन यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो आपको साफ साफ दिख रहा होगा और आप उसको पढ़ पा रहे होंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम बात कर रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप पढ़िए कि जो एक दुकानदार के पास 50 केजी चावल है, ठीक है, वह कुछ को 8% के लाभ पे और कुछ को 18% के लाभ पर बेचता है, ठीक। एक दुकानदार के पास 50 केजी चावल है, कुछ को 8% के लाभ पे बेच दिया, कुछ को 18% के लाभ पर बेच दिया, ठीक। फिर कह रहा है कि पूरे व्यापार में उसे 14% का लाभ होता है। पूरा व्यापार कर लिया तो उसको 14% का लाभ हो गया। तो बताइए कि 18% लाभ पे बेचे गए चावल की मात्रा कितनी थी, ठीक है। तो इसमें अमाउंट दे रखा है कि जो चावल कितना है, पेन क्यों नहीं चल रहा, जो चावल है उसका अमाउंट दे रखा है हमको यहाँ पे कि ये 50 kg चावल था। कितना था उसका अमाउंट है 50 kg, 50 kg चावल था। अब इसमें तुम आपको दे रखा है कि 50 kg चावल में कुछ को वो 8% के, तो कुछ चावल हैं जिसको वो 8% के प्रॉफिट पे बेच रहा है। किस पे बेच रहा है? प्रॉफिट पे बेच रहा है, है ना। ये डिनोट करना कि ये प्रॉफिट पे बेच रहा है, ठीक। और जो सेकंड है, मान लीजिए ये फर्स्ट पार्ट है और ये सेकंड पार्ट है, उसको बेच रहा है वो कुछ बाट को 18% के लाभ पे, और इससे प्रॉफिट पे बेच रहा है, ठीक है। तो बताइए कुल में उसको कितना, पूरे व्यापार में, पूरा बिजनेस में उसको कितना लाभ होता है? वो होता है दोनों मिलाकर के उसको जो लाभ होता है वो 14% का पूरे व्यापार में प्रॉफिट होता है। कितना परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है? 14% का प्रॉफिट हो रहा है उसको पूरे व्यापार में। तो बताइए कि 18% लाभ पे बेचे गए चावल की मात्रा कितनी थी, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन है। कैसे डील करेंगे, कैसे डील करेंगे इसको हम? तो जो हमको दे रखा है कि पहला है वो है कुछ मात्रा 8% के लाभ पे, कुछ मात्रा है वो 18% के लाभ में, और कुछ नहीं समझ में आया तो क्या करना है यहाँ पे कि हमने बतलाया था कि एक हायर वैल्यू को ऊपर लिखना है, अलग वाले को लोअर को एक साइड लिखना है, और हायर लोअर के बीच में जो मिडल है उसको बीच में लिख देना है, ठीक है। तो इसमें है दे रखा कि जो कुछ चावल है, मान लीजिए कि जो फर्स्ट पार्ट है, जो पहला किस्त में जो बेचा वो 8% के लाभ पर बेचा, हमने मान लिया कि पहला को 8% के लाभ में बेचा, और जो सेकंड है उसको बेचा गया है 18% के प्रॉफिट में, ठीक है। कुछ को 8% और कुछ को 18%, लेकिन पूरे व्यापार है जो पूरा बिजनेस किया उसने, उसमें उसको 14% का लाभ प्राप्त हुआ। क्या हुआ? 14% का लाभ प्राप्त हुआ, ठीक। तो हम इसको कैसे निकाल लेंगे? तो इसका डिफरेंस आ जाएगा 4 और इसका डिफरेंस आ जाएगा 8 6 14 6। तो इसको जब हम रेशियो निकालेंगे तो ये 2 और इस 2 3। यहाँ पे आपको हमेशा ध्यान देना है कि ये रेशियो में होना चाहिए, अनुपात में होना चाहिए। तो अनुपात में क्या करते हैं कि हम कैंसिल आउट जरूर करते हैं, ठीक। तो इसका जो रेशियो निकल के आया वो 2:3 आ गया, ठीक है। 2:3 के अनुपात में अमाउंट में ये बेचा था, ठीक। और जो 2% में बेचा है वो बेचा है कितना? 8% के लाभ पर वाला, और जो 18% रुपये लाभ पे बेचा है वो 3 भाग बेचा है, मतलब 2 भाग जो बेचा है वो 8% के लाभ पे बेचा है और 3 भाग जो बेचा है वो 18% के लाभ पे बेचा है। अगर टोटल जो है वो 5 है, ठीक। तो 3 और 2 दोनों को मिला करके ये दोनों जब मिलेगा, मतलब ये दोनों का जो एडिशन होगा वो 5 होगा, मतलब पूरे व्यापार में उसने जो व्यापार करा वो 5 का किया, ठीक है। तो टोटल 5 है, मतलब कि 5 का किया है व्यापार। तो हमको क्वेश्चन में दे रखा है कि जो अमाउंट है चावल का वो है 50 kg, तो 5 किसके बराबर है, 50 kg चावल को डिनोट कर रहा है यहाँ पे, 50 kg चावल के बराबर है, ठीक है। लेकिन हमको यहाँ पे निकालना क्या था कि 18% के लाभ पे बेचा गया कितना है, तो एक पे कितना हो जाएगा इसका, सिंपल सी बात, ये 10 हो जाएगा, 10 kg चावल, ठीक। और हमको निकालना कितना है कि 18% के लाभ पे कितना बेचा है, तो 18% पे 3 बेचा गया था, ठीक, तो 3 में कितना हो जाएगा, मतलब 30 kg, ठीक है। 30 kg चावल उसने बेचा 18% के लाभ पे, और यही इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगर क्वेश्चन में आपको यहाँ पे पूछा जाता कि 8% के लाभ पे कितना बेचा गया, तो 8% के लाभ पे आप जानते हैं कि 2 था, तो ये जो 18% पे बेचने वाला वैल्यू हम निकालें और जो 8% पे बेचने वाला का अगर निकालना रहता क्वेश्चन में, तो हम क्या करते कि 2 के बराबर कितना हो जाएगा, तो ये 20 kg, ठीक है। तो 20 kg वो बेचा 8% के लाभ पे और 30 kg वो बेचा 18% के लाभ पे, इसलिए उसको व्यापार में 14% का प्रॉफिट मिला। और यहीं तक आज का टॉपिक को रहने देते हैं, और नेक्स्ट जो हम लेक्चर लाएंगे उसमें आगे की बात करेंगे। और आशा करता हूँ ये जो हमारा ट्रिक और जो हमने आपको पढ़ाया mixture and Alligation, ये आपको काफ़ी बढ़िया से समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो नीचे कमेंट ज़रूर कर दें, मैं किसी और तरीक़ा से समझाने का कोशिश करूँगा और बेसिक्स को मैं क्लियर करने का कोशिश करूँगा। ऐसे हमको लगता है कि ये जो मैंने पढ़ाया वो काफ़ी सरल माध्यम से पढ़ाया है, ये आपको समझ में ज़रूर आया होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। Thank you for watching.